Hello friends, welcome back to our channel HelloFriendTV. दोस्तों, क्या आपके भी मसूड़ों में खून आता है? तो आज की हमारी वीडियो इसी टॉपिक पे है जिसमें हम आपको बताएंगे कि अगर आपको भी मसूड़ों या दांतों में खून आता है तो क्या आप घर में रेमेडीज़ कर सकते हैं, Home Remedies, जिससे आपको बिल्कुल आराम हो जाएगा अपने मसूड़ों में और खून आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहली बात, दिन में आपको दो बार ब्रश ज़रूर करनी है और एक बार फ्लॉसिंग ज़रूर करनी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके दांतों में बैक्टीरिया जमा हो जाता है और बैक्टीरिया जमा होने की वजह से आपका टूथ डिके या गम डिजीज़ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और जिसकी वजह से खून आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो सबसे पहली बात यही है कि अच्छी आदत डालें, दिन में दो बार ब्रश ज़रूर करें और एक बार फ्लॉसिंग ज़रूर करें, जिससे आपकी दांतों की जो हेल्थ है वो बनी रहे और खून आने की प्रॉब्लम ना हो। दूसरी बात, अपनी डाइट में जो विटामिन सी का इंटेक होता है उसको बढ़ा लें, क्योंकि जो विटामिन सी होता है वो हमारा इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाता है और जो गम इन्फेक्शन हो जाती हैं जिसकी वजह से हमारे मसूड़ों में खून आता है, उससे भी फाइट करने में विटामिन सी काफ़ी असरदार है। तो विटामिन सी के लिए आप ये फूड्स खा सकते हैं, जैसे आप ऑरेंजेस ले सकते हैं, स्वीट पोटैटो ले सकते हैं, रेड पेपर्स ले सकते हैं, कैरेट ले सकते हैं। इन चीज़ों को ज़्यादा से ज़्यादा अपनी डाइट में इंक्लूड करें और जिसकी वजह से आपका जो इम्यून सिस्टम है वो स्ट्रांग हो जाएगा और आपको गम इन्फेक्शंस नहीं होंगी। और साथ में आप विटामिन के का भी इंटेक इंक्रीज कर दें, क्योंकि वो भी जो Bleeding Gums होते हैं, मसूड़ों में खून आने की प्रॉब्लम होती है, उसमें फाइट करने में काफ़ी असरदार है, क्योंकि विटामिन के एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो आपके ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करता है और जब डेफिशिएंसी हो जाती है विटामिन के की हमारे शरीर में तो हमारी ब्लीडिंग आसानी से शुरू हो जाती है। तो ये भी एक कमी हो सकती है आपके शरीर में जिसकी वजह से आपके मसूड़ों में खून आ गया है। तो विटामिन के के लिए आप मस्टर्ड ग्रीन्स खा सकते हैं, कोलर्ड ग्रीन खा सकते हैं, पालक ले सकते हैं। इन चीज़ों को अपनी डाइट में इंक्लूड करके आप अपनी विटामिन के की कमी को पूरा कर सकते हैं। दांतों और मसूड़ों के लिए कैल्शियम भी बहुत ज़रूरी है, तो आपको कोशिश करनी है कि कैल्शियम भरी चीज़ों को भी अब ज़्यादा से ज़्यादा अपनी डाइट में इंक्लूड करें, जैसे मिल्क। मिल्क बहुत ही अच्छा सोर्स है कैल्शियम का, तो मिल्क ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी डाइट में इंक्लूड करें, जिससे आपको कैल्शियम की कमी नहीं होगी और आपके जो दांतों में समस्या है, मसूड़ों में खून आने की समस्या है, वो भी ख़त्म हो जाएगी। अगली जो टिप है जिससे आप मसूड़ों में खून आने की समस्या कम कर सकते हैं वो ये है कि आप अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट्स का इंटेक कम कर दें, क्योंकि एक रिसर्च में ये पाया गया था कि जब हम कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा अपनी डाइट में इंक्लूड करते हैं तो उसकी वजह से जो हमारे बैक्टीरिया जमता है दांतों में, उसके जमने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो अगर आप कार्बोहाइड्रेट का इंटेक थोड़ा कम कर देंगे तो बैक्टीरिया हमारे दांतों में कम जमेगा और उसकी वजह से जो खून आने की प्रॉब्लम थी वो भी कम होगी। साथ में आप अपनी डाइट में ग्रीन टी का सेवन करना शुरू कर दें, क्योंकि ग्रीन टी के अंदर एक ऐसा नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होता है जिसकी वजह से जो हमारी बॉडी का रिस्पॉन्स होता है, जो बैक्टीरिया की हमारे दांतों पे आ जाता है और जिसकी वजह से खून आता है, तो बॉडी का रिस्पॉन्स वो कम कर देता है और वो खून भी फिर उसकी वजह से कम आता है। एक ऐसा नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट होता है ग्रीन टी के अंदर, तो आप ग्रीन टी भी अपनी डाइट में रेगुलर इंक्लूड कर सकते हैं। अगला जो तरीका है वो ये है कि आप वार्म वाटर लें, उसके अंदर सॉल्ट डाल दें, इससे आप अच्छी तरह कुल्ला कर लें। ऐसा करने से जो आपके दांतों में बैक्टीरिया जमा हो गया था वो ख़त्म हो जाएगा और आपके जो दांतों में मसूड़ों में खून आने की समस्या है वो भी कम हो जाएगी और खून भी आना रुक जाएगा। तो ऐसा भी आप कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जल्दी से इफेक्ट हो जाए जब आपके दांतों में खून आता है तो आप सॉल्ट वाटर से अपने दांतों में अच्छी तरह कुल्ला कर लें, इससे भी आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। और ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार कोई गम इन्फेक्शन या गम डिजीज़ की वजह से ही आपके मसूड़ों में खून आता है। कई बार ये भी होता है कोई इंजरी की वजह से भी खून आ सकता है कि आपका कोई गम टिश्यू के ऊपर इंजरी लग गई हो, तो ऐसे केसेस में आप अच्छी तरह कोई आइस लगा लें, आइस को आप कपड़ों में बांधकर उस पर अच्छी तरह लगा लें तो उससे भी खून आना रुक जाएगा। और अगर आप स्मोकिंग करते हैं तो स्मोकिंग करना बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि स्मोकिंग करने से आपके दांतों में काफ़ी सारे इश्यूज आते हैं। सिर्फ खून आना ही नहीं, दांतों में और भी काफ़ी इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। स्मोकिंग करना बिल्कुल बंद कर दें। और अगर आपको कोई स्ट्रेस या डिप्रेशन है तो उसका भी आप डॉक्टर से इलाज करवाएं, क्योंकि स्ट्रेस और डिप्रेशन की वजह से भी हमारे दांतों में इन्फेक्शन होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और जिसकी वजह से हमारे दांतों में खून आते हैं। और मसूड़ों की समस्या होने पर बेकिंग सोडा का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बेकिंग सोडा में एक ऐसा एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जिससे मुंह के सारे बैक्टीरिया मर जाते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है कि बेकिंग सोडा लीजिए, उसमें थोड़ा सा पानी डिप करके अच्छी तरह बेकिंग सोडा से आप अपने मसूड़ों पे मसाज कीजिए। उससे आपके जो बैक्टीरिया चले गए हैं, आपके दांतों पे जमा हो गए हैं, वो धीरे-धीरे मर जाएंगे और धीरे-धीरे आपका खून आना भी बंद हो जाएगा। और लास्ट जो टिप है वो यही कहूँगा आपको कि अपनी डाइट में ज़्यादा से ज़्यादा कच्ची सब्जियां इंक्लूड करें, क्योंकि रॉ वेजिटेबल खाने से आपके दांत स्वस्थ रहते हैं, हेल्दी रहते हैं और ऐसी कोई समस्या जैसे कि मसूड़ों में खून आना, पेन होना, वो न कभी नहीं होती है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आपको मसूड़ों में खून आता है तो आपको क्या-क्या घर में करना चाहिए। बस आपको मैं ये बताना चाहूँगा, अगर एक हफ्ता या दस दिन तक आप ये रेगुलरली ये चीज़ें फॉलो करते हैं और फिर भी आपको खून बंद नहीं होता है तो आपको डॉक्टर से दिखाने का टाइम आ गया है, क्योंकि ये वजह हो सकती है कि आपको कोई और बड़ा इशू है जो सिर्फ डॉक्टर ही रिजॉल्व कर सकता है। तो अगर एक हफ्ते में आपको आराम नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल है आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और अपने फैमिली में शेयर कीजिए और हमारे चैनल HelloFriendTV को सब्सक्राइब कर दीजिए and press the bell icon ताकि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें।